नमस्कार दोस्तों, ekraftbox में आपका स्वागत है। आज हम बनाते हैं बीटरूट का सांभर। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप कद्दूकस किया हुआ बीटरूट और इसमें मिलाएंगे दो कप पानी। इसमें एक छोटी चम्मच नमक डाल दीजिए। अच्छे से मिक्स करके गैस में हाई फ्लेम में बॉईल होने देते हैं। थोड़ा सा इमली लेते हैं, इसमें आधा कप पानी मिला के इसको सोक होने के लिए छोड़ते हैं। ध्यान रखें कि इमली का पानी को हमें बीटरूट का कच्चा स्मेल जाने के बाद ही मिक्स करना है। इस तरफ हमारा सब्ज़ी उबल रहा है, इसको ढक के हम सिम में रख देते हैं पाँच छः मिनट के लिए। इमली तैयार हो गया, इसको अच्छे से स्क्वीज़ करके सारा पल्प निकाल दीजिए। बीटरूट को हमने कद्दूकस किया था, इसलिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको पकने में। अभी पाँच छः मिनट में इसको सिम में रखा तो ये पक जाएगा। अभी हम इसमें मिलाते हैं इमली की पानी और हम ऐड करते हैं एक कप बॉइल्ड अरहर दाल। इसको मैंने थोड़ी सी पानी में बॉईल किया था, इसलिए वो काफ़ी थिक हुआ है। अगर आपने पतला दाल बनाया है तो पहले जब आप पानी मिक्स करेंगे बीटरूट में, उसमें सिर्फ एक कप पानी डाल दीजिए। अभी इसको उबलने दे पाँच से छः मिनट तक हाई फ्लेम में। अब हम इसमें मिलाते हैं heaped one tablespoon sambar powder. एक टेबलस्पून भर के सांबार पाउडर डाल दीजिए, अच्छे से मिक्स कर दीजिए और ऑफ कर दीजिए। तड़के में डालना है तेल, राई, उड़द दाल, हींग और कड़ी पत्ता। सांबार में ऐड कर दीजिए और आपका सांबार तैयार। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर से अगले हफ्ते।